Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हमारा चैप्टर रहेगा राजस्थान के प्रमुख मेले। तो चैप्टर जो है इम्पोर्टेंट है, यहाँ से एक प्रश्न जो है वो आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलता है। तो मेले क्या होते हैं? तो मेले जो हैं इसका अर्थ होता है एक ऐसा स्थान विशेष जहाँ पर जन समूह जो है एकत्रित होते हैं और उत्सवों को मनाते हैं, ठीक है, जिससे कि यहाँ की लोक संस्कृति जो है वह पता चलती है, किस तरीके से लोग जो हैं इस संस्कृति को अपनाते हैं। तो यह हमें मेले में भी पता लगता है। तो ये जो उत्सव होते हैं, त्योहार होते हैं, मेले जो होते हैं, इसमें लोग जो हैं वो अपने अपने गीत, अपनी संस्कृति जो है वह लेकर आते हैं। तो ज़्यादातर जो मेले और त्योहार होते हैं इनका मूल क्या होता है? धर्म होता है, अपने धर्म को दर्शाना। किंतु कई मेले त्योहार जो होते हैं वो अपनी सामाजिक और आर्थिक महत्व के कारण प्रसिद्ध होते हैं। तो मेले जो हैं वो आप लोगों ने अपने बचपन में देखे होंगे, जब अपने माता-पिता के साथ मेले गए होंगे, वहां पर देखा होगा विभिन्न तरीके के जो वो लोग उत्सव मनाते हैं, वहां आपने खूब एंजॉय किया होगा। तो चलिए देखते हैं जो कि हमारे एग्जाम में क्वेश्चन जिस तरीके का पूछा जाएगा, हम केवल यहाँ पर वही बात करेंगे। यहाँ जो भी मैं आप लोगों को लिख कर जो आप लोगों तक पहुँचता है मैटर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है, क्योंकि यहाँ कोई भी फैक्ट जो है वो आप लोगों को एक्स्ट्रा नहीं लिखवाया जाता है, केवल वही पॉइंट यहाँ पर होते हैं जो कि आपके एग्जाम में आएगा। तो सबसे पहले है पुष्कर मेला। तो पुष्कर मेला जो है कहाँ पर लगता है? पुष्कर में लगता है। और पुष्कर कहाँ है? अजमेर जिले में है। और यहाँ पर जो मेला लगता है कार्तिक शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक यहाँ पर बहुत ही विशाल मेला लगता है। ध्यान रखेंगे, पुष्कर मेला पुष्कर में लगता है और यह कार्तिक शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक लगता है और इसमें स्नान का विशेष महत्व जो है वह माना जाता है, ठीक है। और मैंने आप लोगों को बताया था कि एकमात्र जो ब्रह्मा जी का ऐसा मंदिर जिसमें विधिवत रूप से पूजा होती है तो वह कहाँ है? पुष्कर में है। ध्यान रखेंगे, ठीक। कार्तिक माह में ब्रह्मा जी ने पुष्कर में एक यज्ञ का आयोजन किया था जिसमें सभी देवी देवता को आमंत्रित किया था। तो पुष्कर में मेला जो है कार्तिक शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक क्यों लगता है? क्योंकि कार्तिक माह में ही ब्रह्मा जी ने पुष्कर में एक यज्ञ का आयोजन किया था जिसमें सभी देवी देवताओं को यहाँ आमंत्रित किया था।
तो ब्रह्मा जी ने यहाँ पुष्कर में ही यज्ञ का आयोजन क्यों किया? तो देखिए, कहते हैं कि यहाँ पर एक राक्षस था पुष्कर में, तो उसने यहाँ पर बहुत ज्यादा आतंक मचाया हुआ था। तो ब्रह्मा जी जो हैं आते हैं और उस राक्षस का कमल के फूल से जो है संहार करते हैं। तो उनकी जो कमल की पंखुड़ियां होती हैं वो 3 जगह गिरती हैं। तो जहां जहां गिरती हैं वहां पर झीलें बन जाती हैं। तो एक जगह पुष्कर थी, यहाँ पर वह पंखुड़ी गिरती है, ठीक है। और उसी के बाद जो है ब्रह्मा जी इसी स्थान पर यज्ञ का आयोजन करते हैं और इसमें सभी जो ऋषि मुनि होते हैं, देवी देवता होते हैं, इनको बुलाया जाता है, ठीक है। और यह यज्ञ जो है कार्तिक मास में संपन्न होता है। तो इस वजह से यहाँ पर मेले का आयोजन होता है। यह एक पवित्र स्थान माना जाता है। यहाँ पर जो है विदेशी पर्यटक जो है बहुत संख्या में यहाँ पर आते हैं। और यहाँ पर देखिए पशु मेला जो है वह भी लगता है। यह मेला जो है वह ऊंटों की बिक्री के लिए प्रसिद्ध है। तो पशु मेला लगता है जिसमें विशेषकर ऊंटों की बिक्री जो है वह की जाती है और इसके लिए यह जाना भी जाता है। तो यहाँ ऊंटों को सजाकर बहुत अच्छे तरीके से यहाँ लेकर आया जाता है और उनको यहाँ पर बेचा जाता है, ठीक है। तो पुष्कर मेले की हम लोगों ने क्या क्या खास बात पढ़ी है यहीं पर याद कर लें। एक तो ये मेला जो है धार्मिक मेला है, इसके साथ साथ आर्थिक मेला भी है। तो यह कहाँ है? पुष्कर अजमेर में है। कार्तिक शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक यह मेला लगता है और यहाँ पर ऊंटों की बिक्री के लिए यह प्रसिद्ध है, ठीक है। पशु मेला यहाँ लगता है। नेक्स्ट देखिए वैणेश्वर मेला। तो वैणेश्वर जो मेला है जिसे कि आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। तो इस मेले में जो आदिवासी होते हैं उनकी संस्कृति जो है उसके रंग यहाँ पर दिखाई देते हैं, ठीक है। तो आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला जो है वह वैणेश्वर मेला कहा जाता है। ध्यान रखेंगे, वैणेश्वर मेला को ही आदिवासियों का कुंभ कहते हैं और यही आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला है। डूंगरपुर जिले की आसपुर तहसील के नेवटपुरा या नवातपुरा नामक स्थान पर सांवला गांव के समीप सोम, माही और जाखम इन नदियों के संगम पर ये मेला लगता है। और ये मेला जो है माघ शुक्ल एकादशी से माघ पूर्णिमा तक भरता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे, माघ शुक्ल एकादशी से माघ पूर्णिमा तक ये मेला भरता है।
उसके बाद देखिए खंडित शिवलिंग की पूजा होती है जो कि 5 स्थानों पर से खंडित है। तो यहाँ पर देखिए एक कहानी है इस नेवटपुरा या नवातपुरा गांव की, और वो क्या है कि यहाँ का एक ग्वाला था और उसकी गाय थी, ठीक है। तो ग्वाला जो है वो अपनी गाय से बहुत परेशान रह रहा था। क्यों? क्योंकि ये जो गाय थी वो रोज शिव मंदिर में जाकर और इस शिवलिंग पर अपना दूध जो है वह पूरा यहाँ अभिषेक कर देती थी, दूध का अभिषेक करती थी, ठीक है, और फिर वहां से चली जाती थी। तो एक दिन ग्वाला जो है देखता है और उसके पीछे पीछे हो लेता है गाय के, ठीक है, और जाकर देखता है शिव मंदिर में कि गाय दुग्धाभिषेक जो है वो यहाँ पर इस शिवलिंग पर करती है रोज, ठीक है। तो उसे देखकर गाय जो है वो भागने लग जाती है। तो क्या होता है कि गाय का जो खुर होता है इस शिवलिंग पर यहाँ जोर से धक्का लगता है और यह 5 हिस्सों में टूट जाता है, ठीक है। लेकिन टूटने के बावजूद भी इसकी पूजा होती है। कहते हैं कि टूटी हुई जो प्रतिमा होती है उसकी पूजा नहीं की जाती है, लेकिन फिर भी यहाँ पर इस खंडित शिवलिंग की पूजा की जाती है, ठीक है। मूर्ति को पुजारी के अलावा कोई नहीं छू सकता है। तो ये विशेषता है वैनेश्वर मेले की। सबसे पहले क्या, ये मेला जो है आदिवासियों का कुंभ है। और मेला कब लगता है? माघ शुक्ल एकादशी से माघ पूर्णिमा तक सोम माही और जाखम नदियों के संगम पर लगता है। और इसी मेले की खास बात है कि वैनेश्वर जो नाम है वह क्यों रखा गया, खंडित शिवलिंग की पूजा जो है यहाँ पर होती है, ठीक है। नेक्स्ट जो मेला है डिग्गी मेला। डिग्गी मेला जो है टोंक जिले के मालपुरा तहसील में डिग्गीपुरी में लगता है, ठीक है। और भगवान विष्णु जो थे उन्होंने राजा डिग्व जो थे उनका कुष्ठ रोग से कल्याण किया था। तो यहाँ पर एक मंदिर बनाया गया, कल्याण जी का मंदिर, क्योंकि भगवान विष्णु ने कल्याण किया था राजा डिग्व का, तो इसी वजह से यहाँ पर जो है वर्ष में 3 बार मेला जो है लगता है, ठीक है। कब कब लगता है? श्रावण अमावस्या को, वैशाख पूर्णिमा को और भाद्र मास एकादशी को। तो यहाँ पर जो राजा डिग्व थे उनका कुष्ठ रोग जो है इनका कल्याण किया था विष्णु भगवान ने। तो कहानी जो है वो क्या है इनसे संबंधित, ये है कि एक बार इंद्र जो है वो अपने दरबार की एक जो अप्सरा होती है उर्वशी, तो उस पर किसी बात पर उनको क्रोध आ जाता है और उस उर्वशी को वो 12 वर्ष के लिए कह देते हैं कि मृत्यु लोक में जाकर रहेगी, उसे ऐसा दंड दिया जाता है। तो उर्वशी जो है मृत्यु लोक में आकर रहने लगती है और यहाँ पर एक राजा के बगीचे में घोड़ी का रूप धारण करके यहाँ पर रात भर जो है चरा करती थी। तो एक दिन वह घोड़ी का पीछा करके उसको पकड़ लेते हैं और वो कौन थी? वो अप्सरा उर्वशी थी।
तो उसके बाद घोड़ी जो है वह दोबारा से सुंदर रूप में आ जाती हैं और राजा डिग्व जो होते हैं, चंद्रगिरी के राजा जो डिग्व होते हैं, वो उर्वशी पर मोहित हो जाते हैं और फिर उसे अपने महल में लाने की कोशिश करते हैं। लेकिन उर्वशी जो है उनको कहती है किस तरीके से इंद्र ने मुझे श्राप दिया है, इसलिए मैं यहाँ पर आई हूँ। तो दंड जैसे ही समाप्त हो जाएगा तो इंद्र से उर्वशी की यदि वो रक्षा करेंगे और वह उसे रोक लेंगे तो वह यहाँ पर रह सकती है, और यदि वह रोक नहीं पाए, इंद्र से उसे नहीं बचा पाए, तो राजा डिग्व को उर्वशी क्या दे देंगी, श्राप दे देंगी। तो जैसे ही दंड समाप्त होता है, इंद्र उर्वशी को लेने के लिए मृत्यु लोक में आ जाते हैं। तो यहाँ पर राजा डिग्व और इंद्र के बीच में जो है युद्ध होता है। तो जहाँ इंद्र जीत जाते हैं और उर्वशी को लेकर चले जाते हैं। ठीक है, तो उर्वशी जो है उसने क्या कहा था कि यदि वह नहीं बचा पाएंगे तो वह उन्हें श्राप दे देगी। तो उर्वशी द्वारा जो है जो राजा डिग्व होते हैं उनको दे दिया जाता है श्राप कि तुम जो है कोढ़ी बन जाओगे। तो यहाँ भगवान विष्णु जो होते हैं उनको दया आ जाती है राजा डिग्व पर। तो उन्हें कहते हैं कि तुम जो है कुष्ठ से निवारण जो है उन तुम्हारा हो जाएगा। तो उसका उपाय ये है कि कुछ समय बाद जो है एक प्रतिमा जो है समुद्र से बहती हुई आएगी, यदि राजा उसका दर्शन कर लेगा तो उसका रोग मिट जाएगा। तो कुछ समय बाद जो है वह प्रतिमा समुद्र से बहती हुई आती है, राजा उसके दर्शन करते हैं और उनका कुष्ठ रोग जो है वह मिट जाता है। तो वो कौन थे? भगवान विष्णु ही थे। और भगवान विष्णु ने राजा डिग्व का कुष्ठ रोग से कल्याण किया, इसीलिए इस मंदिर को कल्याण जी का मंदिर जो है वह कहा जाता है। ठीक है, तो ये कुछ स्टोरी है जिससे कि आप याद रख पाएंगे। मेन चीज यहाँ पर आप लोगों के लिए यही है, जो मेला है 3 बार श्रावण अमावस्या को, वैशाख पूर्णिमा को, भाद्र मास एकादशी को कहाँ लगता है? टोंक जिले की मालपुरा तहसील में लगता है, डिग्गीपुरी गांव में। नेक्स्ट देखिए, केला देवी का मेला। केला देवी का मेला करौली जिले के केला गांव में लगता है। तो इस मेले में जो बड़ी संख्या में भक्त जो है वो आते हैं और केला देवी का जो मेला है इसे लक्खी मेला भी कहा जाता है। ठीक है, काली सिंध नदी के तट पर त्रिकूट पहाड़ी पर चैत्र शुक्ल अष्टमी को मेला भरता है। ध्यान रखें, मेला कब भरता है? चैत्र शुक्ल अष्टमी को नवरात्रों के समय में मेला भरता है। मेले में बड़ी संख्या में भक्तों के आने के कारण इसे लक्खी मेला कहा जाता है। पूछ सकता है एग्जाम में लक्खी मेला क्या होता है, क्योंकि यहाँ बहुत बड़ी संख्या में भक्त आते हैं, इसलिए केला देवी के मेले को लक्खी मेला भी कहा जाता है।
मुख्य कक्ष में केला देवी और चामुंडा देवी की प्रतिमा है। तो यहाँ पर दो मूर्तियां हैं, एक तो केला देवी की है और चामुंडा देवी की है। और मंदिर परिसर में हनुमान जी का मंदिर भी है। इन्हीं को स्थानीय भाषा में लांगुरिया कहते हैं। एक एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि केला देवी के मंदिर परिसर में हनुमान जी के जो मंदिर है उनको स्थानीय भाषा में हम क्या कहते हैं, तो उन्हें लांगुरिया कहते हैं। और देखिए लांगुरिया जो है नृत्य भी किया जाता है और लांगुरिया गीत भी गाया जाता है। तो ध्यान दें, लांगुरिया नृत्य भी है और लांगुरिया गीत भी है, ठीक है। तो ये दो पॉइंट याद रखें। नेक्स्ट जो मेला है वह है दशहरा मेला। तो दशहरा मेला कोटा में आश्विन माह में लगता है। दशहरा मेले की शुरुआत 1895 में महाराव उम्मेद सिंह ने की थी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है एग्जाम में। विजयदशमी के दूसरे दिन से मेला प्रारंभ हो जाता है। तो वैसे तो आप सभी को पता है कि जो भगवान राम थे उन्होंने रावण का वध किया था, ठीक है। तो उसके बाद से दशहरा जो है त्योहार मनाया जाता है, जिसे हम विजयदशमी भी कहते हैं। विजयदशमी के दूसरे दिन से मेला जो है प्रारंभ हो जाता है, ठीक है। और rajasthan में कोटा में जो है विशेष तौर पे दशहरा मेला भरता है। और पशु मेला जो है एक महीना और व्यापार मेला जो है वह एक महीने तक यहाँ चलता है, ठीक है। वहीं पर जो सांस्कृतिक मेला है, यानी कि जो भी गीत वगैरह गाए जाते हैं, जो भी संस्कृति होती है उसको दर्शाया जाता है, किस तरीके से राम ने रावण का वध किया था, ये सभी चीजें इस मेले में आयोजित की जाती हैं। कई झांकियां वगैरह भी निकाली जाती हैं। तो मेला जो है 15 दिन तक चलता है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखें। नेक्स्ट देखिए भरतरी जी का मेला। तो भरतरी जी का मेला जो है अलवर से कुछ दूरी पर एक स्थान है भरतरी, वहां पर लगता है। लेकिन याद रखिएगा आप तो कि अलवर नाम यदि आता है एग्जाम में तो अलवर ही आप करेंगे, ठीक है। तो अलवर से लगभग 40 किलोमीटर दूर भरतरी नामक स्थान पर भरतरी का मेला जो है साल में 2 बार लगता है, एक तो बैसाख में और दूसरा भादों में। उज्जैन के राजा कौन थे? भरतरी। तो इनका तपस्या स्थल माना जाता है। तो इनके बारे में एक कहानी है कि जो उज्जैन के राजा थे भरतरी, तो इनकी जो पत्नी थी उनका नाम था पिंगला, तो बहुत ज़्यादा सुंदर थी। तो राजा भरतरी जो हैं वो अपनी पत्नी जो रानी थी उनसे बहुत ज़्यादा प्रेम करते थे, लेकिन इनकी रानी पिंगला जो थी वो किसी सेनापति से प्रेम करती थी। तो क्या होता है कि एक बार एक साधु जो है राजा भरतरी को उनकी लंबी आयु के लिए अमरता का वरदान जो है वो ऐसा देते हैं और कहते हैं कि तुम जो है वह हमेशा अमर रहोगे। ऐसा जो है वरदान देकर उन्हें एक फल देते हैं कि इसे आप खा लें। तो राजा भर्तरी जो कि अपनी पत्नी से बहुत अधिक प्रेम करते थे, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना ये मैं अपनी रानी पिंगला को दे दूं, जिससे कि वह ही अमर रहे। तो पिंगला को देते हैं। तो पिंगला जो है वह किससे प्रेम करती थी? वो तो एक सेनापति से प्रेम करती थी। तो सेनापति को जाकर वो एक फल जो है वो दे देती हैं। ठीक है, अब सेनापति जो था वह रानी पिंगला से प्रेम ना करके किसी और से प्रेम करता था, कोई नाचने गाने वाली से करता था। ठीक है, तो सेनापति जो है क्या करता है, उस फल को उस नाचने गाने वाली को दे देता है कि अब इसे ही इसकी जरूरत है, क्योंकि जो जिससे सबसे अधिक प्रेम करता है तो उसी का ख्याल जो है वह रखता है। तो वो जो नाचने गाने वाली है उसका जो है राज्य के प्रति बहुत अधिक प्रेम भी था। तो वह क्या करती है कि हमारे राजा जो हैं वही स्वस्थ रहें, वही अजर अमर रहें, तो इसीलिए वह फल लाकर वापस इन राजा भर्तरी को दे दिया जाता है। और स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि साधु ने फल किसको दिया था, राजा भर्तरी को दिया था। तो राजा भर्तरी जैसे ही उस फल को देखते हैं कि ये फल तो मैंने अपनी रानी को दिया था, तो ये कहानी जो है उनसे पूछते हैं कि जो नाचने गाने वाली से कि तुम्हारे पास ये फल कैसे आया, तो वह बताती है कि सेनापति ने उसे दिया था। फिर सेनापति से पूछा जाता है कि तुम्हारे पास ये फल कहाँ से आया, तो वो बोलते हैं कि मुझे तो रानी ने दिया था। तो राजा भर्तरी जिनको अपनी रानी पर इतना ज्यादा भरोसा था, उन्हें पता लग जाता है कि पिंगला जो है वह किसी सेनापति से प्रेम करती हैं। तो राजा भर्तरी का जो भी मोह माया थी वो सब यहाँ टूट जाती है और वह क्या करते हैं, अपना राजपाट त्याग करके संन्यास ले लेते हैं। तो यहाँ पर आकर जो है वह जीवन पर्यंत यानी मृत्यु तक वो यहीं पर रहते हैं और यहीं पर इनकी समाधि बनी हुई है। ठीक है, तो ये थोड़ी सी स्टोरी थी, स्टोरी से भी आप लोग ध्यान में रख सकते हैं। तो यह मेला जो है दो बार वैशाख और भाद्र शुक्ल सप्तमी अष्टमी को लगता है और इसे भी लखी मेला कहते हैं क्योंकि यहाँ पर भी लाखों में लोग आते हैं। ठीक है, यहाँ पर कनपटे जो साधु हैं, हाथों में चिमटा लिए हुए, शरीर पर राख वगैरह जो है लगाए हुए, लंबे बालों वाले ये साधु आते हैं और मीणा, गुर्जर, अहीर, जाट जाति के लोग भी यहाँ पर आते हैं। और एक बात और याद रखिएगा कि इस मेले में कालबेलिया नृत्य जो है वह भी किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए श्री महावीर जी का मेला, और यह मेला जो है करौली जिले में भरता है। गंभीरी नदी तट पर चंदन गांव, यहाँ पर यह मेला जो है लगता है चैत्र शुक्ल त्रयोदशी से वैशाख कृष्ण प्रतिपदा तक। और जैन धर्म का यह सबसे बड़ा मेला है, यानी जैनों का सबसे बड़ा मेला है श्री महावीर जी का मेला। कहाँ पर लगता है यह मेला? जो है करौली जिले की हिंडोन तहसील में गंभीरी नदी तट पर लगता है। ठीक है, चंदन गांव में।
अब देखिए महावीर जी के विषय में एक कहानी है इस मेले से संबंधित ही कि लोग कहते हैं कि यहाँ पर जो है एक कृपाराम जो है चर्मकार था, तो यह एक टीले पर अपनी पशुओं को चराया करता था, ठीक है। और एक बार इसकी गाय जो है कई दिनों तक दूध नहीं देती है। तो जैसा हमने जो कहानी पढ़ी थी वैणेश्वर के मेले की, तो उसी तरीके से यहाँ पर एक कहानी है यही कि वो जो गाय थी वो क्या करती थी, कई दिनों तक दूध नहीं दे रही थी, ऐसा उस चर्मकार को पता लगता है। तो उसका कारण जानने के लिए वह भी अपनी गाय के पीछे पीछे जाता है। तो वहां जाकर देखता है कि उसकी जो गाय है वह एक टीले पर खुद अपना दूध जो है वो गिरा रही है। तो टीले को वह खोदता है कि भाई इसमें ऐसा क्या है जहां पर मेरी गाय आकर रोज अपना दूध गिराती है। तो वहां देखने से पता लगता है कि वहां पर खुदाई के दौरान एक गहरे लाल रंग की एक प्रतिमा जो है वह मिलती है। तो वो जो चर्मकार है वह उस प्रतिमा को लेकर आता है और एक अच्छे स्थान पर रख देता है। तो महावीर स्वामी जी की ये प्रतिमा है, ऐसा कृपाराम चर्मकार को तो पता नहीं लगता है, लेकिन इस प्रतिमा को सबसे पहले पहचाना जाता है बसवा के जैन अमरचंद बिलाला के द्वारा, ठीक है। और वो इस मूर्ति को पहचानते हैं कि ये महावीर जी की प्रतिमा है और फिर वहीं पर उनका मंदिर जो है वो बनवाते हैं और मंदिर बनवाने के लिए बहुत बड़ी रकम जो है दान में देते हैं, ठीक है। और इसी वजह से उसी समय से मेला जो है यहाँ पर प्रारंभ हो जाता है। तो मेला जो है जब लगता है तो यहाँ रथ यात्रा निकाली जाती है। तो रथ यात्रा जब निकालते हैं तो सबसे पहले चर्मकार के जो वंशज होते हैं उनसे पहले हाथ लगवाया जाता है और उसके बाद रथ यात्रा निकाली जाती है, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। तो चलिए आज का वीडियो हम यहीं पर समाप्त करेंगे। आप लोगों को ध्यान में रखना है डिग्गी के कल्याण जी का मेला कहाँ पर लगता है, टोंक जिले के मालपुरा तहसील में लगता है। श्रावण माह की अमावस्या तक मेला लगता है। महावीर जी का मेला जो है जो कि चैत्र शुक्ल त्रयोदशी से लेकर और वैशाख कृष्ण प्रतिपदा तक लगता है। वहीं पर हमने भरतरी का मेला देखा था जो कि साल में 2 बार लगता है, एक वैशाख में लगता है और दूसरा कब लगता है, भादों में लगता है, ठीक है। फिर हमने सबसे पहले जो पुष्कर का मेला देखा था वह मेला जो है कब लगता है, वह मेला कार्तिक शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक लगता है, ठीक है। वैनेश्वर जो मेला है वह हमने जाना कि जिसे आदिवासियों का कुंभ कहते हैं, आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला डूंगरपुर जिले में लगता है और वो मेला जो है माघ शुक्ल एकादशी से माघ पूर्णिमा तक लगता है।
तो ये कुछ मेले के बारे में हमने पढ़ा, इनको आप दोबारा से रिवाइज करिएगा, ध्यान से इनको पढ़िएगा। सबसे पहले ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये मेला कहाँ लगता है, ये मेला जो है किस माह में लगता है और इसकी खास जो विशेषता है वह क्या है। ठीक है, 3 पॉइंट जो है वो यहाँ पर आप ध्यान में रखेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम नेक्स्ट मेले के बारे में पढ़ेंगे। Thank you.